नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस सी की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण खबर के संबंध में, और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहली जो खबर है वो है एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट यानी कि एजीटीए भर्ती के विज्ञापन को लेकर मंत्री जी का बयान आया है। देखते हैं बयान क्या है। दोस्तों ये है मंत्री जी का बयान और उन्होंने जो है दे दिया है भरोसा कि 3446 पदों पर जो है भर्ती का विज्ञापन जल्द होगा जारी। 3446 पदों पर कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती 2023 के जल्द शुरू होने का आश्वासन कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने दिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अभ्यर्थियों के सवाल पर कृषि मंत्री का जवाब दिया है कि सुप्रीम कोर्ट में केस करने वाले 826 पक्षकारों का डाटा काफी प्रयासों के बाद मिल गया है और अन्य पक्षकारों की सूची उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में खोजी जा रही है, जिसके 8-10 दिन में मिलने की संभावना है। पिछले 2 सप्ताह से विभागीय अधिकारी और कर्मचारी भी इसी काम में लगे हैं। सूची मिलने के बाद एनआईसी से सॉफ्टवेयर विकसित कराते हुए आवेदन लिए जाएंगे। गौरतलब है कि कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती शुरू करने के लिए प्रतियोगी छात्र अभिनव मिश्रा, अमित शुक्ला, ब्रजेंद्र पांडे, विकास प्रताप सिंह, विशाल सिंह, अमित यादव, कुलदीप शुक्ला व महेश शर्मा आदि कई बार आयोग में प्रदर्शन कर चुके हैं। तो भैया इस बात को देखकर यही लगता है कि अब जो है एजीटीए भर्ती का विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों को लेकर। और भैया भर्तियों को लेकर बहुत बड़ी खबर आ चुकी है, समूह गए भर्तियों में एजेंसियां बदलेंगी। यानी कि भैया यूपी ट्रिपल एस सी जो है अब सभी एजेंसियों को बदलने वाला है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह ग के पदों पर भर्ती प्रक्रिया को और पारदर्शी बनाने के लिए एजेंसियों का चयन नए सिरे से करने का फैसला किया है। साफ सुथरी और विशेषज्ञता वाली एजेंसियों को काम दिया जाएगा, जिससे तय समय के अंदर परीक्षाएं कराते हुए भर्ती प्रक्रिया पूरी की जा सके। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हर साल 10 से पंद्रह हजार पदों पर भर्तियां करता है। इसमें कनिष्ठ सहायक से लेकर तकनीकी पद भी शामिल होते हैं और आयोग भर्ती परीक्षाओं को पारदर्शी प्रक्रिया से कराने के लिए एजेंसियों को बदलना चाहता है। इसलिए नए सिरे से एजेंसियां के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए देश की नामी ग्रामीण एजेंसियां खोजी जा रही हैं। चयन प्रक्रिया पूरी करने के लिए ऑफलाइन ढंग ओएमआर आधारित परीक्षा कराने वालों को आमंत्रित किया गया है और एजेंसियों की चयन प्रक्रिया नवंबर में पूरी कर ली जाएगी और उन्हें एजेंसियों का चयन किया जाएगा जिनके ऊपर कोई दाग नहीं होगा। दागियों को इससे दूर रखा जाएगा। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हर साल पेट परीक्षा कराता है, जिसमें 30 से 35 लाख आवेदन होते हैं, लेकिन इस बार भैया आवेदन 20 लाख हैं। ठीक है तो यूपी ट्रिपल एस सी जो है अपनी पूरी जो एजेंसी का काम है वो चेंज करने वाला है। और भैया चेंज करने के पीछे मेन वजह है कि भैया काम में बिल्कुल पारदर्शिता आए, कोई भी करप्शन वाला छात्र नौकरी ना ले पाए और जो भैया एक्सपर्ट की टीम है वो भी बढ़िया बने। तो यूपी ट्रिपल एस सी जो है इन बदलाव को करेगा और इन बदलावों को होने के बाद आपकी भर्तियों पर भी काफ़ी असर पड़ेगा, यानी कि भर्तियां आपकी तेजी से पूरी होंगी और अच्छे ढंग से पूरी होंगी। एक भी गलत छात्र यूपी ट्रिपल एस सी से अब सिलेक्शन नहीं लेने वाला। ये यूपी ट्रिपल एस सी का प्रण है और आने वाले टाइम में आपको इन बातों का प्रमाण भी देखने को मिल जाएगा। तो भैया आयोग जो है इस वक्त भर्तियों को लेकर बहुत सख्ती बरते हुए है, किसी भी भर्ती में कोई भी झोल ना होने पाए, इसके लिए वो हर तरीका अपनाने का प्रयास कर रहा है। ठीक है। और भैया अब बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी इस साल बहुत सारी भर्तियां फाइनल करने वाला है। जी हाँ दोस्तों, भैया 2024 के लोकसभा चुनावों को देखते हुए यूपी ट्रिपल एस सी जो है इस साल जो है 3 से 4 भर्तियों को फाइनल कर देगा। ठीक है, तो बिल्कुल पॉजिटिव रहिए और फाइनल भी करेगा और कुछ के डीवी रिजल्ट भी जारी कर देगा, जैसे आपका वीडियो का डीवी रिजल्ट हुआ। ठीक है, तो भैया इस साल जो है आपको काफ़ी धमाके देखने को मिलने वाले हैं और दिसंबर तक बिल्कुल आप पॉजिटिव रहिए, काफ़ी भर्तियों पर काफ़ी तेज़ी से काम शुरू होगा। मंडी इंस्पेक्टर का अंतिम परिणाम आपको मिल जाएगा, जेई 18 का अंतिम परिणाम मिल जाएगा, एएसओ का अंतिम परिणाम मिल जाएगा, कंबाइंड टेक्निकल का मिल जाएगा। तो भैया काफ़ी भर्तियां पूरी होने वाली हैं, लेखपाल का अंतिम परिणाम मिल जाएगा। ठीक है, तो भैया इस साल जो है काफ़ी अच्छी से आपके भर्तियां आगे बढ़ेंगी और बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। दिवाली भी आपकी अच्छी मनेगी क्योंकि इस साल जो है यूपी ट्रिपल एस सी काफ़ी भर्तियों का बिल्कुल कल्याण कर देगा। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडियो की रिवाइज्ड उत्तर कुंजी को लेकर, जिसको लेकर आपको बहुत लंबे समय से इंतजार है। तो भैया इस आंसर की को लेकर बहुत सारे छात्रों ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है और इस कदम को उठाने के लिए मैं काफ़ी समय से उनसे बोल भी रहा था कि भैया आप जो है आयोग जाकर अपनी बात रखिए। अब इनके समझ में आ गई है बात और मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको बता दूं, और उन छात्रों ने मुझसे बोला है कि सर एक बार आप जो है अपने चैनल के द्वारा इस बात को बता दीजिए कि हम 3 अक्टूबर यानी कि कल आयोग जा रहे हैं वीडियो की रिवाइज्ड उत्तर कुंजी के लिए, और जितने भी छात्र लखनऊ या उसके आसपास के हैं उन सबको पता लग जाए कि भैया आप भी कल सुबह 9-10 बजे तक आयोग पहुंच जाइए। ठीक है, ये बहुत बढ़िया कदम है और ये कदम उनको 15 दिन पहले उठा लेना चाहिए था, जब उनको लगा था कि भैया एक महीना हो चुका है, अब तक रिवाइज्ड उत्तर कुंजी आई नहीं है तो उनको ये कदम काफ़ी पहले उठा लेना चाहिए था, लेकिन चलो कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, अच्छी बात है। तो उन छात्रों का आ, मेरे पास ये मैसेज है कि सर इस पर वीडियो बनाइए और जो है अधिक छात्रों को इस तरफ अग्रसर कीजिए कि वो भी आएँ और हमारा साथ दें। तो भैया जितने भी छात्र लखनऊ के हैं या उसके आसपास के हैं उन सबको बता दूं कि भैया कल जो है वीडियो की रिवाइज उत्तर कुंजी के लिए छात्र आयोग पहुंच रही हैं बड़ी संख्या में, इसलिए आप भी आयोग जाकर उन सबका साथ दीजिए, क्योंकि भैया पिचानवे दिन हो चुके हैं परीक्षा को हुए, आज भी आप रिवाइज्ड उत्तर कुंजी का इंतजार कर रहे हैं। ये बहुत ही शर्मनाक बात है, बहुत ही गलत बात है, ठीक है। जो आंसर की रिवाइज्ड आंसर की जो है पहली आंसर की जारी होने के एक महीने बाद आ जानी चाहिए थी, वो अब तक नहीं आई है। जहां तक मुझे याद है चौदह जुलाई को आई थी पहली वाली आंसर की, चौदह अगस्त भी गया, चौदह सितंबर भी गया और भैया चौदह अक्टूबर आने वाला है, यानी कि बारह दिन बाद आपके हो जाएंगे तीन महीने पूरे पहली आंसर की को आए हुए, और अब तक आप आंसर की का ही वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो सभी आयोग जाइए कल, जितना हो सके जितनी बड़ी संख्या होगी उतना अधिक आयोग पर असर पड़ेगा। जितने भी छात्र आसपास के हैं लखनऊ के, वो भी आयोग जाइए ढंग से और अपनी बात रखिए और सारे एकजुट होकर जाइए कल, ठीक है। और भैया आपको बता दूं, इसकी रिवाइज उत्तर कुंजी जारी होने के बाद भी आपको रुकना नहीं है, हर पंद्रह दिन पर आयोग जाकर अपनी बात रखनी है काफी बड़ी संख्या में, अगर आप चाहते हो आपका डीवी रिजल्ट जल्द आ जाए, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी की वरना ये प्रक्रिया है कि भैया लेट होना एक नॉर्मल सी बात है। अगर आप चाहते हो कि जनवरी फरवरी तक आपकी अंतिम परिणाम जारी हो जाए तो भैया आपको जो है हर पंद्रह दिन में एक टीम बनाकर आयोग जाता रहना पड़ेगा और अपनी बात रखनी पड़ेगी। ये मेरा एक सजेशन है, आप इसको मान लीजिए तो बहुत फायदे में रहोगे, ठीक है। यानी कि रिवाइज्ड आंसर की के जारी होने के बाद भी आपको रुकना नहीं है, लगातार आयोग जाते रहना है अगर आप चाहते हो कि आपकी भर्ती समय से पूरी हो जाए अब, क्योंकि आपकी भर्ती ऑलरेडी साढ़े पाँच साल की हो चुकी है, जो कि एक बहुत शर्मनाक बात है, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल कल के तैयार रहिए, कल आप सभी आयोग जाइए और अपनी बात रखिए और जल्दी जल्दी आपकी जो है रिवाइज उत्तर कुंजी आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत।